नमस्कार, मैं सुनीता। आज हम टमाटर में 2G cutting कैसे करते हैं ये सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हम इसमें कटिंग क्यों होती है। देखिए, ये जो स्टार्टिंग पौधा निकलता है और ये जब लंबा होता है तो ये 1G cutting होती है। तो इसमें ऐसे होगा कि ऊपर में इस जगह पर पहले फूल आएंगे और फिर फ्रूट्स आएंगे, तो एक ही जगह पर आएंगे जो कि ऊपर का भाग होगा। तो इसमें हमें कम फ्रूट्स मिलते हैं, मतलब कि आपको कम टमाटर मिलेंगे। लेकिन जब हम इसमें 2G cutting होती है, अगर हम ऊपर से इसे पिंच करते हैं या किसी शार्प कटर से कट कर देते हैं तो उसे हम 2G cutting कहते हैं। तो जब हम इसमें 2G cutting कर देते हैं तब क्या होता है कि ये देखिए, ये लीव्स हैं और इसके ये नॉट्स जो हैं, हर नॉट्स से अलग अलग ब्रांचेज निकलना शुरू हो जाती है। तो आप देखिए, इसमें 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8 8 नॉट्स हैं, तो 8 जगह से 8 ब्रांचेज आ जाएगी। तो जब 8 ब्रांचेज आएगी तो 8 जगह पर फूल आएंगे और उसमें फ्रूट्स आएंगे। तो ऐसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स मिलते हैं। इसलिए आप अगर एक छोटे से गमले में ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स चाहते हैं तो उसमें आप 2G cutting, 3G cutting और 4G cutting ज़रूर करें। आप देख सकते हैं ये टमाटर एक पौधे में इतने सारे टमाटर हैं। इसमें मैंने सिर्फ 2G cutting की थी और इतने सारे टमाटर सिर्फ एक ही पौधे में आपको दिख रहे हैं। तो सोचिए, अगर मैं इसमें 3G cutting या 4G cutting की रहती तो इसमें और कितने सारे टमाटर रहते हैं। अगर आप किसी भी पौधे में 4G cutting कर देते हैं तो आपको जो फ्रूट्स है वो 4 गुना तक मिलता है। तो अगर आप किसी पौधे को गमले में उगाते हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स पाने के लिए आप उसमें 2G, 3G और 4G cutting ज़रूर करें। मैं आपको अपने दूसरे पौधे दिखाती हूँ। ये देखिए, इसमें ये भी टमाटर है। इसमें देखिए फूल आना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें फूल आए हैं तो अब इसमें फिर फ्रूट्स आने लगेंगे। तो मैं इसमें कटिंग करना भूल गई थी, तो सिर्फ ऊपर ही आ रहे हैं फूल। अगर मैं इसमें कटिंग कर देती तो हर नॉट से ब्रांचेज आते और हर ब्रांच में फूल आते और फ्रूट्स आते। तो एक पौधा और है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये एक तेल का डब्बा था, उसमें इसमें मैंने लगा दिया है। और ये आसान होता है, बस आपके घर में जो भी टमाटर आता है उसे आप मिट्टी में डाल दीजिए, उसमें से छोटे छोटे पौधे आ जाएंगे। और फिर उसे जब वो 3 से 4 इंच का हो जाता है तब उसे अलग अलग ये सेपरेट गमलों में आप उसे लगा दीजिए।
और देखिए इसमें भी ये फूल आ गया है, आप देख सकते हैं इस जगह भी आ गया फूल। तो जब फूल आ जाए तब उसमें आप कोई कटिंग नहीं करें, क्योंकि अगर मैं अब इसमें कटिंग करती हूँ तब इसमें फूल और फ्रूट्स आने में काफ़ी समय लग जाएगा। तो आप जब भी कटिंग करते हैं, चाहे कोई भी कटिंग हो, उसमें फूल आने के पहले ही उसमें कटिंग कर दें। जैसे कि ये पौधा है, अब देखिए, अब मैं आपको ये दिखाती हूँ कि इसमें क्या हुआ है कि सिर्फ ऊपर ही फूल आए हैं, इस जगह पर आए हैं और इसमें भी सिर्फ ऊपर में आए हैं, नीचे इसकी ब्रांचेज अभी नहीं आई हैं। अगर हम इसमें 2G cutting हो जाती तब ये इस हर नॉट से ब्रांचेज आती और हर ब्रांच में फूल होते और उसके बाद उसमें फ्रूट्स आते। तो इसलिए इसको मैं हटा देती हूँ। इसलिए आप जब भी गमले में पौधे को लगाते हैं तो उसमें फूल आने के पहले उसमें 2G cutting start कर दे। देखिए इतना हो गया है। अब या तो आप उंगली से उसे पिंच कर दें या किसी शार्प कटर से उसे आप कट कर दें। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये हो गया। अब इसे हटा देते हैं। अब इसकी कटिंग हो गई है। अब इसकी जो भी नॉट्स हैं उस हर इस जगह से अलग अलग ब्रांचेज आएंगी और हर ब्रांच में फूल आएंगे और फ्रूट्स आएंगे। इस तरीके से आप एक छोटे से गमले से बहुत सारे फ्रूट्स आपको मिल सकते हैं। तो मैं इसी पौधे में आपको अगला 3G cutting भी दिखाऊंगी। इससे लगभग 15 दिन लगेंगे इसमें से ब्रांचेज आने में। उसके बाद मैं अपना अगला वीडियो डालूंगी जिसमें कि मैं आपको 3G cutting सिखाऊंगी। तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।